मित्रों, आज हम लोग संविधान के संविधान सभा का निर्माण टॉपिक को कवर करेंगे। इसके पहले मैंने एक वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर रखा है, उसे आप लोग देख लें। मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को पढ़ाऊँगा, बहुत ही इजी लैंग्वेज में आप लोगों को बताऊँगा। इसके अलावा आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें मैं क्वेश्चंस को भी कवर कराऊँगा। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक संविधान सभा का निर्माण। तो संविधान सभा के निर्माण के लिए सब लोगों ने अपने अथक प्रयास किए। तो सबसे पहले जो था अठारह सौ पंचानवे में बाल गंगाधर तिलक जी ने स्वराज विधेयक द्वारा इसकी मांग की थी। तो सर्वप्रथम जो है बाल गंगाधर तिलक जी ने किस समय अठारह सौ पंचानवे में जो है स्वराज विधेयक द्वारा इसकी मांग की थी। उसके बाद 1922 में गांधी जी आ जाते हैं। गांधी जी ने भी क्या किया, संविधान सभा और संविधान निर्माण की मांग जो है बहुत प्रबलतम तरीके से किया और कहा जब भी भारत को स्वाधीनता मिलेगी भारतीय संविधान का निर्माण भारतीय लोगों की इच्छाओं के अनुसार ही होगा। ये कब कहा था गांधी जी ने? 1922 में। तो गांधी जी ने ये बोला। फिर आ जाता है 1928 की बात। 1928 में नेहरू रिपोर्ट बनाई जाती है, ठीक, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? पंडित मोतीलाल नेहरू जी ने। मोतीलाल नेहरू जी ने, ठीक है। तो इसमें नेहरू रिपोर्ट आती है, जिसका निर्माण कहाँ हुआ था? बंबई में हुआ था। इसका निर्माण जो हुआ था बंबई में हुआ था। इसके अंतर्गत जो था ब्रिटिश भारत का पहला लिखित संविधान बनाया गया। तो ब्रिटेन ब्रिटिश का भारत में पहला लिखित संविधान बनाया गया, जिसमें मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों के लिए अधिकारों तथा अखिल भारतीय संघ एवं डोमिनियम स्टेट। डोमिनियम स्टेट क्या होते हैं? भारत में जो भी सत्ता बनेगी उसकी गवर्निंग कहाँ से होगी? ब्रिटिश राज के ताज के थ्रू होगी। यहाँ जो भी सरकार बनेगी, जो भी इलेक्शन होगा, गवर्न कौन करेगा? ब्रिटिश सरकार वहां से उसकी रहेगी। तो इसका प्रावधान रखा गया, ठीक है। इसका सबसे प्रबलतम विरोध किसने कर दिया? मुस्लिम लीग ने किया। फिर रियासत के जो राजा थे वो भी इसका विरोध करने लगे। तो ये भी जो है यहीं पे टाइट हो गया। फिर आ जाता है उन्नीस सौ उनतीस। उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस का कौन सा सम्मेलन था? लाहौर वाला।
लाहौर सम्मेलन जो था ये कांग्रेस का जो है हुआ, जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग कर ली गई। ठीक है, ये 1929 की बात है। फिर आगे देखते, फिर 1940 में जो है अगस्त प्रस्ताव जिसको बोला जाता है, ये अगस्त 1940 की बात है ना, तो इसको अगस्ता प्रस्ताव भी बोलते हैं। इसमें जो है अंग्रेजों ने ये स्वीकार कर लिया भाई कि भारत की संविधान सभा होनी चाहिए, किंतु ये जो है लोगों ने अस्वीकार कर दिया, क्योंकि इसमें लिखा हुआ था, क्या लिख दिया था उन्होंने, मुख्यतः इसमें जो है मुख्यतः भारतीय लोग होंगे, संविधान सभा में मुख्यतः भारतीय लोग होंगे। मुख्यतः का मतलब इसमें और भी लोग होंगे, केवल भारतीय नहीं होंगे, और भी होंगे। यहीं पे ये जो है लोगों का कंफ्लिक्ट कर गया कि इस, ये केवल भारतीय लोगों के इसमें मेंबरशिप नहीं रहेगी, और भी लोग इसमें हो सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया, इसको कैंसिल कर दिया, टाइट एफ एस। अब आ जाता है 1942। 1942 उस समय विश्व युद्ध चल रहा था, तो जो, जो विश्व युद्ध चल रहा था उसमें जब ऐसी परिस्थिति आई तो उसमें क्या किया इन्होंने 1942 में क्रिप्स मिशन को भारत भेज दिया, जो एक सदस्य का था। इसमें क्या था कि इसमें कहा गया भाई कि युद्ध के बाद भारत में उत्तरदायी शासन की मांग को मानने का वचन दे दिया उन्होंने 1942 में आगे। लेकिन यह भी, यहां भी क्या जोड़ दिया इन्होंने, यही same dominion state. Dominion state मतलब यहाँ सरकार तो बनेगी भारत में, लेकिन ब्रिटिश ताज के अंतर्गत बनेगी, जो भी गतिविधि होगी ब्रिटिश ताज के अंदर होगी, ये जोड़ दिया। अब जब ये जोड़ दिया तो लोग फिर नाखुश हो गए। फिर इसको क्या किया, कांग्रेस लीग और गांधी जी ने इसको नामंजूर कर दिया। किसको, जो 1942 में इन्होंने क्रिप्स प्रस्ताव भेजा था। गांधी जी तो बोल दिए भाई जब ये होगा, मीन्स जब ये जीतेंगे तभी ये जो है भारत में ये होगा। तो इन्होंने बोल दिया कि भाई ये पोस्ट डेटेड चेक है, ठीक है, पोस्ट डेटेड चेक गांधी जी ने इसको बोल दिया। अर्थात पोस्ट डेटेड चेक का मतलब होता क्या है, कांग्रेस अंग्रेज जो है एक ऐसी दिवालिया बैंक है जो भविष्य में कभी भी फेल हो सकता है, इसकी संज्ञा इन्होंने गांधी जी ने दे दी। अब देख, अब वो दिन आ गया, कब, 1946। 1946 का समय आ गया जब भारत को यह शुभ अवसर मिला अपना संविधान बनाने का। उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे कौन, एटली थे। ब्रिटिश के प्रधानमंत्री एटली थे। उन्होंने एक कैबिनेट मिशन को जो है भारत भेजा। कैबिनेट मिशन को भारत भेजा, उसमें तीन सदस्य थे।
एक तो लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे और एक थे <clears throat> क्रिप्स थे और एक अलेक्जेंडर थे, एवी अलेक्जेंडर। और इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? लॉर्ड लॉरेंस कर रहे थे। तो इन्होंने 1946 में भारत में भेजा। अब जो है जुलाई, ये जुलाई की बात है, जुलाई 1946, जुलाई 1946 में संविधान जो है सभा का निर्माण हुआ। शुरुआत में उसमें कितने सदस्य थे? उसमें शुरुआत में 389, शुरुआत में तीन सौ नवासी सदस्य थे। तीन सौ नवासी में भी जो है निर्वाचित कुछ थे, ठीक है, निर्वाचित थे और कुछ मनोनीत थे, ठीक है। निर्वाचित मतलब जो जीत के आए हुए हों, मनोनीत मतलब उनको ऐसे ही बैठा दिया गया। अब इसमें से जो निर्वाचित थे वो कहाँ से आए होंगे? अंग्रेज भारत से, जिसमें भारत का वह पोर्शन जिसमें अंग्रेजों का शासन था। अब इसमें भी 292, 292 और प्लस 4, ठीक है, 292 प्लस 4 दोनों को अगर मिला दें तो 296 बन जाते हैं, ठीक है। जो ये चार जो आए थे, ये जो चार आए थे अंग्रेज भारत से, टोटल कितने आए थे? 296। लेकिन जो ये चार आए थे ये चीफ कमिश्नर वाले प्रांत से आए थे, चीफ कमिश्नरी प्रांत से आए थे, चीफ कमिश्नर वाले प्रांत से आए थे। तो ये जो चार थे वो कौन कौन से थे? ये जो चार थे, एक तो दिल्ली चीफ कमिश्नर वाले प्रांत, पहला तो दिल्ली हो गया, कुर्ग हो गया, ठीक है, उसके बाद बलूचिस्तान हो गया, ठीक, बलूचिस्तान हो गया। चौथा जो होगा वो कौन सा हो गया? अजमेर मेरवाड़ा। तो ये चारों प्रांत से चार ये सेलेक्ट कर लिए गए और जो मनोनीत हुए थे वो 93 हुए थे। ये पूरी स्ट्रक्चर है। और टोटल जो है, टोटल मिलके जो बन रहे थे वो 389 बन रहे थे। अब इस 389 को किस बेसिस पे किया था? उस समय माना गया था कि भारत की जनसंख्या जो है करीब 40 करोड़ है, ठीक है, तो 40 करोड़ है तो पर एक सदस्य पे, जो संविधान सभा के सदस्य थे, एक सदस्य पे करीब 10 लाख जनसंख्या आ रही थी।
दस लाख जनसंख्या पे एक एक सदस्य को बैठाया गया तो टोटल कितने थे? 389 सदस्य थे। इस हिसाब से जो है कैलकुलेशन किया। और ये जो सदस्य थे वो तीन संप्रदाय में बटे हुए थे, मुस्लिम, सिख और सामान्य। तो सामान्य में पूरे हिंदू और भी जितने भी लोग थे वो आ गए थे, ठीक है। अब भारत की दो प्रमुख पार्टियां भी थी इसमें, कौन कौन सी? कांग्रेस और मुस्लिम लीग। तो ये पूरा जो है इसकी स्ट्रक्चर दे रखा है। अब संविधान सभा की पहली बैठक जो होती है वो होती है 9 दिसंबर 1946 को। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक होती है, जिसकी अध्यक्षता जो है वो बेसिकली अस्थायी अध्यक्ष थे सच्चिदानंद सिन्हा जी करते हैं। वो सबसे बुजुर्ग थे तो उनको ही बैठा दिया गया शुरुआत में, ठीक है। ये अस्थायी सदस्य थे, टेम्परेरी बेसिस पे थे। लेकिन इसका जो है मुस्लिम लीग ने क्या कर दिया, बहिष्कार कर दिया। इसका जो है बहिष्कार कर दिया किसने? मुस्लिम लीग ने। जब ये जो है पहली बैठक हुई तो इसका बहिष्कार मुस्लिम लीग ने कर दिया। और जो चर्चिल उस समय थे इंग्लैंड के प्रधानमंत्री, उन्होंने क्या इसको बोला, ऐसा लगता है कि विवाह है लेकिन इसकी दुल्हन ही गायब है। विवाह तो है लेकिन इसकी दुल्हन गायब है। किसने बोला था ये? चर्चिल उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। और उस समय जो है कितने लोगों ने भाग लिया? केवल 207 लोगों ने भाग लिया था पहले, उसमें 207 लोगों ने भाग लिया, जिसमें से ये बहुत पूछता है कितनी महिलाएं थी? 9 महिलाएं। तो पहले उसमें जो है 9 महिलाएं केवल भाग ली थी, लेकिन पूरी सदस्यता कितनी थी? 389 थी। 389 में से केवल 207 लोग ही शामिल हो पाए, क्योंकि मुस्लिम, मुस्लिम लीग इसका बहिष्कार कर दिया तो 73 तो ऐसे ही चले गए मुस्लिम लीग से, सदस्य मुस्लिम लीग के बहिष्कार हो गए। देसी रियासत के भी लोग नहीं आए, वो लोग भी नहीं आए। तो मान लिया जाए अगर 389 ये थे, इसमें से मुस्लिम लीग को निकाल दिया जाए तो ये हो गए 316, जिसमें से 207 लोग ही केवल आए थे, यानी देसी रियासत के भी लोग इसमें से हो गए, बाहर हो गए। उसके बाद हम लोग देखते हैं फिर 11 दिसंबर का दिन आता है। 11 दिसंबर 1946, 11 दिसंबर 1946, इस दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थाई सदस्य बना दिया गया। ठीक है, 1946 को 11 दिसंबर 1946 को जो है राजेंद्र प्रसाद जी को अस्थाई सदस्य बना दिया गया। फिर आता है 13 दिसंबर, इंपॉर्टेंट दिन है 1946, बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। जहाँ इस दिन क्या था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक उद्देश्य प्रस्ताव, उद्देश्य प्रस्ताव दिया। ठीक, यही जो प्रस्ताव था भारत के संविधान कैसे बनना है, इसके बाद यही बाद में जो है यही प्रस्ताव जो था ये बन गया, पास ये हो गया कब, 22 जनवरी 1947। 22 जनवरी 1947 को ये प्रस्ताव जो है पास हुआ, उद्देश्य प्रस्ताव। यही प्रस्ताव जो है संविधान की प्रस्तावना कहलाता है। यही प्रस्ताव जो था उद्देश्य प्रस्ताव, यही प्रस्तावना बन गई संविधान की। और इसे कब पास हुआ था, 22 जनवरी 1947 में। और इसी के बाद से जो है संविधान जो है भारत का बनना शुरू हो गया। तो ये पूरी कहानी है इसकी। अब कुछ और फैक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हम लोग देख लेते हैं। वी एन राव जी जो थे, V N Rao, V N Rao, V N Rao ji को जो है संविधान के जनक के रूप में जाना जाता है। इन्हें संविधान का जनक बोला जाता है। और एक चीज आपने देखा, यहाँ पे अभी तक जो है डॉक्टर अंबेडकर जी का कोई जिक्र ही नहीं है। तो क्यों नहीं जिक्र है? संविधान सभा में इनका कोई कहीं जिक्र ही नहीं किया है। क्यों नहीं किया है? क्योंकि डॉक्टर अंबेडकर जो है कहाँ से चुनाव लड़ते थे? बॉम्बे से चुनाव लड़ते थे। डॉक्टर अंबेडकर जी चुनाव लड़े बॉम्बे से, और वहां पे क्या हुआ, हार गए। फिर बंगाल में मुस्लिम लीग की सहायता से चुनाव लड़ते हैं। बंबई में तो हार गए, फिर मुस्लिम लीग की सहायता से वो कहाँ से लड़ते हैं चुनाव? बंगाल से लड़ते हैं। बंगाल से तो जीत जाते हैं। फिर क्या होता है, संविधान सभा के सदस्य बंगाल से बन के आ जाते हैं। ठीक है, जब स्वतंत्र स्वतंत्र भारत होगा तो लोगों को डर होने लगा ना कि बंगाल जो है का जो जयसुर है, जयसुर खुलना क्षेत्र, वो कहाँ चला जाएगा? पूर्वी पाकिस्तान में चला जाएगा, अर्थात बांग्लादेश में वर्तमान में जो इस समय कहाँ पे है, बांग्लादेश में ही तो है जयसुर कुल, खुलना।
तो क्या होगा, तो ये सीट फिर क्या हो जाएगी, खाली हो जाएगी। क्योंकि जब ये बंगाल में चला गया तो अब ये क्या बंग उसमें जाके थोड़ी ना पाकिस्तान में या उसमें बांग्लादेश में जाके वहाँ पे थोड़ी ना ये वहाँ के सदस्य रहेंगे, तो ये सीट फिर क्या हो जाएगी, खाली हो जाएगी। इसीलिए क्या किया गया, संविधान सभा के सलाहकार वीरेंद्र वी एन राव बहुत ही चालाक थे, उन्होंने राजेंद्र प्रसाद से बात की और कहा भाई अंबेडकर जी को भी शामिल किया जाना चाहिए, क्योंकि अब तो वो सीट खाली हो जाएगी भाई, तो अंबेडकर जी कैसे क्या होगा। तो राजेंद्र प्रसाद जी ने भी क्या किया, अपना दिमाग चलाया। उन्होंने क्या कहा कि बंबई के उस समय प्रधानमंत्री थे ना बीजी खैर, उनको उन्होंने पत्र लिख दिया कि ऐसा करो भाई, बंबई से एक स्थान रिक्त करो, एक स्थान खाली करवाओ, क्योंकि हमको भाई लड़वाना है। किसको लड़वाना है? हमको लड़वाना है अंबेडकर जी को। तो वो सीट खाली हो गई। फिर वहाँ जो थे वहाँ के सदस्य M R Jayakar, M R Jayakar थे, उन्होंने क्या किया, इस्तीफ-, इस्तीफा दिया सदस्यता से। फिर डॉक्टर अंबेडकर बम्बई से फिर चुने गए। तो इस तरीके से ये कहानी है। तो मैं यहीं स्टॉप लेता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मिलता हूँ। Thanks for watching this video. Channel को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, आप लोगों के लिए बहुत ही मेहनत कर रहा हूँ।